मेरे प्रिय छात्र छात्राओं, आज यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके अपने चैनल GYANKOSH Education द्वारा कंप्लीट कोर्स तैयार करवाया जा चुका है। पोर्शन हो चाहे चाहे शब्द रूप, सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। बस अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो एक बार इस चैनल को विजिट जरूर कर लीजिए, इसका प्लेलिस्ट एक बार ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि पूरा का पूरा सब कुछ आपको एक ही प्लेटफॉर्म से मिल जा रहा है। आज आप लोगों को एक नए मैं आपके सामने उपस्थित इस करके इस परीक्षा में इसमें से पद से पांच प्रश्न आते हैं कि मैं तैयार कर रहा हूं आपके, तो 25 प्रश्न ही नहीं, ठीक है ना। बस अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर करते चलिए। तो आइए सीधे हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक पर। हिंदी पद्य साहित्य के इतिहास से संबंधित जो प्रश्न है, जिसमें पहला प्रश्न है आपका, किस काल को हिंदी का काव्य का मतलब स्वर्ण युग जाता है? ये पहला प्रश्न आपका। हम जो है जानते हैं किस काल को कहते हैं, किस काल को कहते हैं मालूम है? स्वर्ण युग हम कहते हैं भक्ति काल को, ठीक है ना। भक्ति काल को हम लोग कहते हैं स्वर्ण युग कहते हैं। क्लियर हो गया ना। चलिए दूसरा प्रश्न देखिए, निर्गुण काव्य की दो शाखाओं के नाम लिखिए। निर्गुण काव्य, तो देखिए निर्गुण काव्य जिसे जब भक्ति काल की जब बात आती है तो इसमें दो तरह के शाखा का जिक्र होता है, एक निर्गुण शाखा होता है और एक सगुण शाखा होता है, ठीक है ना। तो इसमें जो दो शाखाएं होती हैं, तो निर्गुण शाखा के अंतर्गत भी दो उपशाखाएं हैं और सगुण शाखा के अंतर्गत भी दो उपशाखाएं हैं। तो जो निर्गुण शाखा के अंतर्गत जो दो शाखाएं हैं वह है आपका, एक को कहते हैं ज्ञानाश्रयी शाखा, क्या कहते हैं? ज्ञानाश्रयी, और दूसरे को कहते हैं प्रेमाश्रयी, प्रेमाश्रयी शाखा। क्लियर हो गया ना, ज्ञानाश्रयी और प्रेमाश्रयी। अब इसी लगे इसका मैं व्याख्या कर देता हूं। ज्ञानाश्रयी शाखा के जो प्रमुख कवि हैं वह है कबीरदास। कौन है? कबीरदास। और प्रेमाश्रयी शाखा के जो कवि हैं वह है जायसी, अर्थात मलिक मोहम्मद जायसी, ठीक है ना। इसको भी आप जानते चलिए। आगे चलिए, आगे बढ़ते हैं। आपका जो तीसरा प्रश्न है, जो तीसरा प्रश्न है वह कह रहा है सगुण काव्यधारा की दो शाखाओं के नाम लिखे। जैसा कि इसके पहले हम जिक्र कर चुके हैं कि सगुण में भी दो उपशाखाएं हैं। तो एक जो है आपकी उपशाखा है उसको कहते हैं रामाश्रयी, रामाश्रयी शाखा। और दूसरी शाखा को कहते हैं कृष्णाश्रयी। क्या कहते हैं? कृष्णाश्रयी शाखा। शाखा। क्लियर हुआ? रामाश्रयी शाखा और कृष्णाश्रयी शाखा। क्लियर? चलिए अब इसका हम जिक्र आगे कर देते हैं कि रामाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि क्या है, कौन है, कृष्णाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि कौन है। तो रामाश्रयी से आप जानते हैं कि राम पर सबसे ज्यादा रचना किसने किया, सबसे ज्यादा ग्रंथ किनका मिलता है, तो आप जानते हैं तुलसी का है, तुलसीदास, ठीक है ना। और भगवान श्री कृष्ण के चरित्र को सबसे ज्यादा बेहतरीन ढंग से कौन लिखा? सूरदास। तो ये हो जाते हैं सूरदास। हालांकि इस तरह के प्रश्न आगे आपको पढ़ने के लिए मिलेंगे। आइए हम लोग चौथा प्रश्न पर चलते हैं। जो चौथा प्रश्न आपका क्या कहता है, चौथा प्रश्न कह रहा है कि सगुण भक्ति शाखा के दो कवियों के नाम और उनकी एक एक रचनाओं के नाम लिखना है। तो आपका जो दो कवि है, इसमें अब ये नहीं पूछ रहा है कि जो सगुण शाखा के जो दो प्रमुख कवि हैं वह सगुण का अलग और निर्गुण का अलग, ये पूछ रहा है। ऐसा नहीं कि बस केवल आपके भक्ति काल से संबंधित पूछ रहा है। तो इसमें जो है कि आप लिखेंगे, पहला जो कवि लिखेंगे, लिखेंगे तुलसीदास, तुलसीदास, ठीक है ना। और इनकी जो रचना है आप जानते हैं राम चरित मानस, मानस, ठीक है ना। और जो एक जो दूसरे कवि हैं उनका आप नाम लिख सकते हैं। ये क्या नाम, सगुण भक्ति शाखा की बात कर रहे हैं। तो सगुण भक्ति शाखा में चूंकि आप जानते हैं सूरदास भी हैं, क्योंकि अभी सगुण का उपासना किए हैं, तो आप सीधे लिख सकते हैं सूरदास, सूरदास। इनकी रचना क्या है? सूर सागर, ठीक है ना। तो एक तुलसीदास हो गए रामचरितमानस, और सूरदास हो गए सूर, सूरसागर, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न, निर्गुण भक्ति शाखा के दो कवियों के नाम लिखिए और उनकी एक एक रचना के नाम लिखिए, ठीक है ना। तो अब निर्गुण भक्ति शाखा के अंतर्गत कौन कौन है? देखिए निर्गुण भक्ति शाखा के अंतर्गत जो है कि आपके कबीर हैं, कबीर दास, तो पहला कवि लिख लीजिए कबीर दास। इनकी रचना है आपका है बीजक। क्या है इनकी रचना का नाम है? बीजक, बीजक। दूसरे कवि का नाम लिख लीजिए जायसी, जिनका पूरा नाम है मलिक मोहम्मद जायसी। इनकी सबसे प्रसिद्ध जो रचना है यह है पद्मावत, पद्मावत, पद्मावत। क्लियर हुआ? चलिए छठवां प्रश्न देखा जाए। छठवां प्रश्न क्या कर रहा है? कबीर के अतिरिक्त दो संत कवियों के नाम लिखिए। तो कबीर के अतिरिक्त जो संत कवि हैं, एक का नाम है रैदास, रैदास, यह भी उसी काल के कवि रहे हैं, और दूसरे का नाम है सुंदरदास, सुंदर दास। ये दो आप लिख लीजिएगा, ठीक है। सातवां, सातवां देखिए, सूफी काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि का नाम लिखिए। तो सूफी काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि जो है कि जायसी हैं। कौन है? जायसी, या पूरा नाम लिख सकते हैं सातवां का, मलिक मुहम्मद जायसी। क्या लिखेंगे? मलिक मुहम्मद जायसी, मलिक मुहम्मद जायसी, ठीक है, मलिक मोहम्मद जायसी। अब सूफी कवि क्यों कहते हैं, थोड़ा सा इस पर मैं आपको प्रकाश डालना चाहता हूं। देखिए सूफी कवि जो है वो हालांकि हैं तो निर्गुण काव्य धारा के ही हैं, लेकिन यह जो है कि ईश्वर को पत्नी के रूप में और स्वयं को यानी कि परमात्मा को पत्नी के रूप में और आत्मा को पति के रूप में मानते हैं, और उसकी खोज में आत्मा भटकती रहती है। उसी तरह से ये मतलब ये रचना करते हैं। और इनका विशेष काम है प्रेमाख्यानक काव्यों की रचना करना। प्रेमाख्यानक क्या का मतलब क्या होता है कि प्रेम के माध्यम से ईश्वर की प्राप्ति, यानी लौकिक प्रेम से अलौकिक प्रेम की प्राप्ति, ये उनका मुख्य उद्देश्य रहा। ये जो है कि सफ़ेद ऊन का एक विशेष किस्म का एक लंबा सा वस्त्र होता तो उसको पहनते थे, इसको सूफ बोल, बोला जाता था। इसीलिए इन, इनके ऐसे कवियों को सूफी कवि का नाम दिया गया। और इसके जो मुख्य कवि हैं वह जायसी हैं। आइए आठवां देखिए, राम भक्ति धारा के प्रतिनिधि कवि का नाम लिखिए। तो प्रतिनिधि कवि का मतलब वही हुआ तुलसीदास, ठीक है ना, तुलसीदास।
ठीक है, नौवां देखिए, संत काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि। तो संत कौन है? तो संत कवि की बात अगर आती है तो हो जाते हैं कबीर दास। प्रतिनिधि कवि की बात अगर है तो कबीर दास, संत काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि कबीर दास। दसवां, कृष्ण काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि का नाम लिखिए। प्रतिनिधि कवि का नाम अगर आता है तो इसको हम कहते हैं मतलब सूरदास, इसके प्रतिनिधि कवि। अच्छा, प्रतिनिधि कवि शायद आप जानते हैं कि नहीं जानते हैं, थोड़ा सा मैं बता देना चाहता हूँ। प्रतिनिधि कवि उसे कहते हैं जो मतलब जिनसे ही एक तरह से वह, वह काव्यधारा या वह साहित्य जाना जाता है, ज़्यादा मतलब सबसे ज़्यादा चर्चित कवि या उसके बारे में सबसे ज़्यादा रचना की, सबसे लोकप्रिय रहे हैं उस काव्यधारा के, ऐसे कवि को हम कहते हैं प्रतिनिधि कवि। हालांकि कवि तो बहुत हैं। क्लियर हुआ ना? चलिए आइए ग्यारहवां प्रश्न हम लोग देखते हैं। अब ग्यारहवां प्रश्न क्या कर रहा है? ग्यारह नंबर का जो प्रश्न कर रहा है, राम भक्ति काव्य की रचना किन भाषाओं में हुई? तो अवधी भाषा में हुई। ठीक है ना, अवधी भाषा, राम काव्यधारा की जो रचना हुई। बारहवां देखिए, आदिकाल के विभिन्न नाम बताइए। तो आदिकाल के बहुत सारे नाम हैं, जैसे देखिए वीर गाथा काल, ठीक है ना, वीर गाथा काल नाम दिए हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। चारण काल, चारण काल और संधि काल एक साथ जोड़ करके इसका जो नाम दिए हैं रामकुमार वर्मा, या फिर चारण काल जॉर्ज ग्रियर्सन ने भी दिया है, ठीक है ना। उसके बाद है बीज बपन काल, बीज ब प न, थोड़ा शब्द पर भी ध्यान देंगे, सुनने पर भी ध्यान देंगे, क्योंकि लिखने में कहीं कुछ अगर दिक्कत अगर हो रहा आपको न समझ में आ रहा हो तो शब्द को सुनेंगे तो समझ में आ जाएगा। बीज बपन काल, इसके बाद आप लिख सकते हैं वीर काल, वीर काल भी कहा गया है इस आदिकाल को। तो इस तरह से जो है कि इतनी तरह से आप लिख सकते हैं आदिकाल को किन किन नामों से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह देख लिया जाए। तेरह क्या कह रहा है, पूर्व मध्यकाल किस काल को कहते हैं। एक चीज मैं बता दूं, ये मैं जो आपको बता रहा हूं, जिसके लिए मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं, अगर आपको लग रहा है कि हमारी शैली अच्छी है, पढ़ाना अच्छा लग रहा है, तो बस कुछ करना नहीं है, बस इसको लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। अगर नए हैं चैनल पर, आप कंप्लीट कोर्स यहाँ से प्राप्त करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ आपका हर एक भाग का, चाहे हिंदी गद्य की बात हो, चाहे काव्य की बात हो, चाहे संस्कृत की बात हो, चाहे व्याकरण की बात हो, अलग अलग मैं प्लेलिस्ट बना, फोल्डर बना दिया हूँ, ठीक है ना। तो उस फोल्डर को खोलिए और एक साथ पूरा का पूरा चैप्टर आपको मिलेगा, पाठ एक से लेकर के अंतिम पाठ तक काव्य का, पाठ एक से लेकर अंतिम पाठ का, गद्य का खोलेंगे तो गद्य का मिलेगा, संस्कृत का खोलेंगे तो पाठ एक से लेकर के अंतिम तक मिलेगा। यहाँ तक कि संस्कृत के प्रश्नोत्तर को भी मैंने लिखवाया है। ऐसा किसी चैनल से जल्दी होता नहीं है कि प्रश्नोत्तर लिखवाया जाए, लेकिन यहाँ प्रश्नोत्तर भी लिखवाया जाता है। तो आप केवल जाइए तो सही प्लेलिस्ट में जा कर के उसको खोलिए तो देखिए आपको क्या मिलता है, क्योंकि स्पेशल आपके लिए मैं ये सब कुछ एकदम सिस्टमेटिक ढंग से बनाया हुआ हूँ। आइए क्वेश्चन नंबर तेरह देख लीजिए। पूर्व मध्यकाल किस काल को कहते हैं? तो पूर्व मध्यकाल हम लोग कहते हैं भक्ति काल को। किस काल को कहते हैं? भक्ति काल को कहते हैं पूर्व मध्यकाल। आदिकाल की अवधि क्या है? अवधि माने समय, समय सीमा। तो ये जो है कि 800 विक्रमी से 1400 विक्रमी माना जाता है। विक्रमी संवत होता है एक, एक तो ईस्वी सन होता है। अब यहाँ मैं बता दूं विक्रमी संवत क्या होता है। देखिए, जो ईस्वी सन होता है, ईस्वी सन विक्रमी सन से संतावन साल कम होता है। अर्थात अगर आपको सन पता करना है तो आप क्या करेंगे, 800 में से संतावन घटा देंगे तो आपका हो जाएगा आ, कितना हो जाएगा, 700 आपका हो जाएगा तिरपन। तो सात सौ तिरपन और चौदह सौ से जब संतावन घटाएंगे तो आपका हो जाएगा तेरह सौ तिरपन। तो आपका हो जाएगा तिरपन नहीं, वो तैंतालीस होगा, सॉरी तैंतालीस। हाँ, तो आपका हो जाएगा सात सौ तैंतालीस से तेरह सौ तैंतालीस, ठीक है ना। तो इस तरह से आप इसको सन निकाल सकते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। हालांकि अगर आप 800 विक्रमी संवत से 14 विक्रमी संवत लिखेंगे तो भी गलत नहीं है, लेकिन अगर आपको बदलना है तो आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। चलिए पंद्रहवां प्रश्न वो देखते हैं। पंद्रहवां प्रश्न क्या कर रहा है, आदिकाल की भाषा का नाम लिखिए। तो देखिए आदिकाल की भाषा का नाम है डिंगल, ठीक है ना, वह है डिंगल, जो अपभ्रंश और राजस्थानी के मेल से बना हुआ भाषा है, जिसको हम बोलते हैं डिंगल। सोलहवां प्रश्न है, वीरगाथा काल के प्रथम कवि का नाम लिखिए। तो प्रथम और चर्चित कवि, हालांकि सन के हिसाब से देखेंगे तो कवि दूसरे हो जाएंगे, तो वहां मैं बहुत डीपली आपको मैं नहीं ले जाना चाहता हूं, लेकिन सबसे चर्चित और प्रथम कवि की बात आती है तो आप सीधे लिखेंगे चंद बरदाई, चंद बरदाई, चंद बरदाई, ठीक है। आइए सोलहवां प्रश्न में देख लेते हैं। सोलहवां प्रश्न क्या कर रहा है, सोलहवां हो गया, प्रथम कवि का नाम हो गया सत्रहवां। हाँ, सत्रहवां प्रश्न देखिए, वीर गाथा काल को चारण युग क्यों कहा जाता है? तो राजाओं की प्रशंसा में यह हमेशा रचना लिखते थे, मतलब केवल राजाओं की तारीफ करते थे, राजाओं के सामने जा कर के अपनी कविता के द्वारा गाते थे, इसलिए जो है कि इनको चारण, चारण कब उन्हें कहते हैं जो किसी के सामने मतलब उनकी तारीफ में अपनी स्वरचित कुछ छंद कुछ कविता सुनाए, उनको हम चारण बोलते हैं। तो वीरगाथा काल को चारण काल इसलिए कहा जाता है कि आप उसको चाहें तो लिख सकते हैं, उस समय के कवि राजाओं की प्रशंसा करते थे, उस समय के कवि राजाओं की प्रशंसा में काव्य लिखते थे, इसलिए उनको चारण कवि भी कहा जाता है। ठीक है ना। आइए अगला देखा जाए, आपका कौन सा प्रश्न होगा, अठारहवां, आदिकाल की कविता का मुख्य विषय क्या रहा? तो प्रश्न वही है, राजाओं की वीरता का, राजाओं की वीरता का वर्णन, राजाओं की वीरता का वर्णन, ठीक है ना, ये उनकी कविता का मुख्य विषय रहा। चाहे जो भी काव्य रहा है, पृथ्वीराज रासो रहा है, परमाल रासो रहा है, खुमाण रासो रहा है, बीसल देव रासो रहा है, हालांकि बीसल देव रासो को मतलब श्रृंगारिक रचना मानते हैं, ठीक है ना, लेकिन इसमें भी उनकी वीरता का वर्णन किया गया है, ठीक है ना। परमाल रासो रहा है, ये सब के सब, हमीर रासो रहा है, ये सब के सब जो है कि वीरता से संबंधित ये कविताएं हैं, इसलिए जो है कि राजाओं की वीरता का वर्णन इनका मुख्य विषय रहा है। आइए उन्नीस देखा जाए, वीर गीत की दो रचनाओं के नाम लिखो। मतलब ये कि जिस रचना में केवल वीरता का वर्णन किया गया हो, ठीक है ना, वीर गीत। तो हालांकि काव्य के जो प्रकार हैं, प्रबंध काव्य होते हैं, मुक्तक काव्य होते हैं, महाकाव्य होते हैं, इसी के अंतर्गत वीर गीत भी होते हैं। तो इसको वीर गीत की बात अगर आती है तो आप लिखेंगे परमाल रासो। क्या क्या लिखेंगे? परमाल रासो, और दूसरा लिख दीजिए बीसल देव रासो, बीसल देव रासो।
आइए उन्नीस हो गया, बीसवां देखिए, वीर गीत काव्य में सर्वाधिक लोकप्रिय ग्रंथ कौन सा है? तो यह है आपका परमाल रासो। क्या है? परमाल रासो, परमाल रासो, जिसको हम लोग आलखंड के नाम से भी जाने जाते हैं, जाना जाता है। आलखंड, जिसको आल्हा भी बोलते हैं, आल्हा, ठीक है ना। आल्हा नहीं होता कि आल्हा गाओ, तो आल्हा गाया जाता है वर्षा ऋतु में जो गाया जाता है उसी को हम कहते हैं परमाल रासो। और इसके रचयिता आप सब जानते हैं, अगर न जानते तो मैं आपको बता दूं, इसके रचयिता हैं जगनिक। कौन है? जगनिक, जगनिक। अरे इसी में वो लिखा हुआ है कि बरिस अठारह कुकुर जिए आगे जीवन के धिक्कार, ऐसे है ना। बारह बरस ले कुकुर जीवे और सोलह ले जिए सियार, बरिस अठारह छत्री जिए आगे जीवन का धिक्कार, ऐसे कुछ लिखे हैं। तो ये पूरा एक तरह से ओजपूर्ण कविता है और इसलिए जो है कि इसको मतलब आलखंड के नाम से जाना भी जाता है। ठीक है, आइए अब इसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है? आदिकाल यानी वीरगाथा काल के दो प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। तो एक नाम लिख दीजिए चंद बरदाई, चंद बरदाई, और दूसरे का नाम लिख लीजिए जगनिक का ही लिख लीजिए, जगनिक, जगनिक। ठीक है, तो वीरगाथा काल के दो कवि हो गए प्रमुख कवि, चंदबरदाई और जगनिक। बाईसवां क्वेश्चन देखिए, आदिकाल की दो प्रमुख रचनाओं के नाम लिखिए। तो अब देखिए चंदबरदाई का एक रचना जो है उसका नाम लिख लीजिए, कौन? पृथ्वीराज रासो, पृथ्वी राज रासो। और जगनिक का जो रचना उसको लिख लीजिए, ये दो प्रमुख रचना है। तो जगनिक का रचना है परमाल रासो, परमाल रासो, परमाल रासो हो गया। आइए क्वेश्चन नंबर तेईस को देख लिया जाए। क्वेश्चन नंबर तेईस क्या कह रहा है? भक्ति काल कब से कब तक माना जाता है? तो बेटा देखिए भक्ति काल माना जाता है चौदह सौ विक्रमी से, चौदह सौ विक्रमी से सत्रह सौ विक्रमी तक, सत्रह सौ विक्रमी। ठीक है, चौबीस देखिए, भक्ति काल की दो शाखाओं के नाम लिखिए। तो वही है सगुण और निर्गुण। भक्ति काल की जो दो शाखा है वह है एक सगुण है और एक क्या है, निर्गुण है। सगुण और निर्गुण, माने सगुण शाखा लिख सकते हैं, सगुण शाखा और निर्गुण शाखा ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है, पच्चीसवां और आज की श्रृंखला का अंतिम प्रश्न, देखिए, भक्ति काल के दो प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। तो प्रमुख कवि वही हैं सूरदास और तुलसीदास। भक्ति काल के यही दो कवि हैं, सूरदास और तुलसीदास, सूरदास और तुलसीदास। ठीक है, तो इस तरह से आपका यहाँ तक 25 क्वेश्चन का श्रृंखला कंप्लीट हुआ। इससे निश्चित है कि आपकी परीक्षा में तीन चार प्रश्न तो फंस ही जाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। मतलब यहाँ से चार, इतने ही वीडियो में आपको चार पाँच नंबर तो मिल ही जाएगा बड़े आराम से, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है ना। इसके बाद फिर हम श्रृंखला को आगे बढ़ाएंगे। अभी इसी पद्य साहित्य से कुछ प्रश्न और लाएंगे, तो उसके बाद हम लोग गद्य साहित्य में चलेंगे। तब तक के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। बस अंत में इतना ही रिक्वेस्ट है, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पुराने हैं तो लाइक और शेयर तो अवश्य कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।